नमस्कार, आप देख रहे हैं News eighteen, मैं हूं आपके साथ मेनका चौधरी और ये वक्त है लाख टके की बात का।
नमस्कार, मैं हूं आपके साथ आरजू साई। नुपुर शर्मा केस में कार्रवाई की मांग कर रहे मौलाना tauqeer raza ने बड़ा बयान दिया है और कहा अब कोई मांग नहीं होगी।
Tauqeer raza यहां पर नहीं रुके, उन्होंने कहा कि कोई मांग नहीं होगी, हम सीधे UNO में ज्ञापन देंगे। UNO को बताएंगे कि भारत में लोकतंत्र खतरे में है, मुस्लिमों के साथ सही सलूक नहीं हो रहा है।
मौलाना tauqeer raza ने कहा हम शांतिपूर्ण मांग कर रहे हैं, इसीलिए हमें नहीं सुना जा रहा। agnipath योजना को लेकर छात्रों ने हिंसा की तो उनकी सुनी जा रही है।
हालांकि जब उनसे जुमे की नमाज के बाद हिंसा पर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि हिंसा की घटना पुलिस की गलती से हुई, पुलिस ने करवाई है। तो मौलाना tauqeer raza एक बार फिर भड़काऊ बयान दिया उन्होंने, देश की छवि को नुकसान पहुंचाने की कोशिश, आंदोलन बहाना, हिंसा को भड़काना, कुछ ऐसा ही लगता है मौलाना tauqeer raza का यहां पर मकसद।
कोई मांग नहीं की जाएगी। अब UNO में ज्ञापन दिया जाएगा, UNO के सामने अपनी बात रखी जाएगी कि हिंदुस्तान में लोकतंत्र हमारा खतरे में है, मुसलमानों के साथ किस तरह अस्सी और बीस की पॉलिसी पर काम किया जा रहा है। जलने से पहले कोई निर्णय आपने क्यों नहीं लिया? ट्रेनें जलने से पहले आपने उम्र क्यों नहीं बढ़ाई? तो इसका मतलब यह है कि अगर छात्र खामोश रहते तो वो तमाम चीजें जो आप कर रहे हो आप नहीं करते। तो अभी कुछ और ट्रेनें जलने का आपको इंतजार है, तभी आप अपनी योजना को दुरुस्त करोगे। और हमारी बात जो नहीं सुनी जा रही, नहीं मानी जा रही है, हमें पत्थरबाज और आतंकवादी और क्या क्या कहा जा रहा है, लेकिन आज हमने ये साबित किया है कि हम पत्थरबाज नहीं है, आतंकवादी नहीं है। कितने अमन और शांति से हमारा प्रोग्राम हुआ है। अमन शांति के साथ हाथ जोड़कर अपनी बात मनवाना चाहिए। एक मामूली सी बात, जिसने जुर्म किया है उसको गिरफ्तार करो, एक मामूली सी बात। इसका मतलब यह है कि आप दोहरे मापदंड हैं आपके, आपके पास अस्सी और बीस वाला फार्मूला है। नहीं, मुसलमानों को किसी ने नहीं भड़काया। जहां छिटपुट घटनाएं हुई हैं वहां पुलिस की गलती से हुई हैं, पुलिस ने करवाई हैं।
तो मुस्लिम युवाओं को भड़काने का एक भी मौका मौलाना tauqeer raza नहीं छोड़ते हैं। एक बार फिर भड़काते हुए और UNO में जाने की धमकी भी दे रहे हैं इधर। तो यूं तो प्रदेश के सिर्फ लोग दो लोकसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, तो अब उपचुनाव की बात कर लेते हैं कि सियासत किस तरह से माहौल गर्माता जा रहा है।
तो वो कुछ और ही और इशारा कर रहा है ये माहौल, क्योंकि सत्ताधारी दल बीजेपी और मुख्य विपक्षी दल समाजवादी पार्टी अब दो लोकसभा सीटों पर हो रहे उपचुनाव को साख पर सवाल बना दिया है।
समाजवादी पार्टी के लिए उपचुनाव जितना अहम है ये आप समझ सकते हैं कि किस तरह से समाजवादी पार्टी के सभी बड़े नेताओं ने एड़ी चोटी एक कर दी है, तो वहीं पर बीजेपी ने भी पूरी ताकत लगा दी है। ऐसा क्यों है ये समझना भी जरूरी है। दोनों ही लोकसभा सीट समाजवादी पार्टी का गढ़ है।
आजमगढ़ सीट लहर के बाद अब बीजेपी जीत नहीं पाई। वहीं रामपुर सीट पर दो हज़ार चौदह में जीत मिली, दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी हार गई।
दोनों सीटों पर जीत मिली तो संदेश जाएगा कि बीजेपी पहले से कहीं ज्यादा मजबूत हुई है। दोनों सीटों पर जीत मुख्य विपक्षी दल समाजवादी पार्टी के लिए एक बड़ा झटका हो सकती है।
लेकिन सवाल यह है कि क्या दोनों सीटों पर जीत की राह इतनी ही आसान है? फिर बात बीजेपी की हो या फिर समाजवादी पार्टी की।
और जातिगत समीकरणों को समझे, पिछले कुछ चुनाव के आंकड़ों से समझे अगर, तो आपको वो तस्वीर भी साफ कर देते हैं आखिर क्यों दोनों पार्टियों ने पूरी ताकत झोंक दी है। सबसे पहले आपको रामपुर और आजमगढ़ के जातीय समीकरण की तस्वीर दिखाते हैं।
तो आपको बता दें कि आजमगढ़ में करीब साढ़े उन्नीस लाख मतदाता हैं। इनमें से यादव और मुस्लिम मतदाताओं की संख्या करीब पचास प्रतिशत है।
आजमगढ़ में यादव आबादी करीब छब्बीस फीसदी है, जबकि मुस्लिम आबादी जो वोटर्स की आबादी है वो चौबीस फीसदी है। वहीं सवर्ण वोटर्स की बात करें तो ये सत्रह फीसदी और दलित वोटर्स बीस प्रतिशत हैं।
तो वहीं गैर यादव आबादी तेरह प्रतिशत है। तो ये पूरा जातिगत समीकरण हमने आपके सामने रखा।
तो जाहिर है कि समाजवादी पार्टी की पैठ यादव और मुस्लिम समाज के बीच बीजेपी के मुकाबले कहीं ज्यादा गहरी है। लेकिन फिर सवाल है कि बीजेपी उत्साहित क्यों है, वो कौन सा समीकरण है जिससे बीजेपी को यकीन है, तो इसे भी समझते हैं।
तो आपको समझाते हैं कि साल दो हज़ार उन्नीस में समाजवादी पार्टी को साठ प्रतिशत वोट मिले, अखिलेश यादव उम्मीदवार थे। और यहां ध्यान देने वाली बात यह है कि दो हज़ार उन्नीस में समाजवादी पार्टी और बीएसपी में गठबंधन था।
दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी के उम्मीदवार दिनेश लाल यादव निरहुआ को पैंतीस फीसदी वोट मिले थे, जो कि दो हज़ार चौदह के मुकाबले कहीं ज्यादा थे। दो हज़ार चौदह में समाजवादी पार्टी को पैंतीस फीसदी वोट मिले थे, मुलायम सिंह यादव उस वक्त उम्मीदवार थे।
दो हज़ार अठारह की अगर बात करें तो बीजेपी को अट्ठाईस प्रतिशत वोट मिले, बीएसपी को सत्ताईस प्रतिशत वोट मिले थे।
दो हज़ार उन्नीस के मुकाबले दो हज़ार चौदह के मुकाबले उन्नीस में बीजेपी को ज्यादा वोट मिले और उम्मीद बीजेपी को यही है कि इस बार वोट परसेंटेज और भी ज्यादा होगा।
तो यहां ध्यान देने वाली बात यह भी है कि दो हज़ार चौदह में बीएसपी उम्मीदवार गुड्डू जमाली थे, जो कि इस बार भी उम्मीदवार हैं।
अब इन आंकड़ों को ध्यान से देखिए, जो अगले आंकड़े हैं हम आपको दिखा रहे हैं। दो हज़ार चौदह में समाजवादी पार्टी और बीएसपी के वोट प्रतिशत को अगर हम जोड़ दें तो पता चलता है कि दो हज़ार चौदह दोनों पार्टियों को कुल मिलाकर बासठ फीसदी वोट मिले थे।
ऐसे में जाहिर सी बात है मेनका कि दो हज़ार उन्नीस में बीजेपी का वोट प्रतिशत दो हज़ार चौदह के मुकाबले बढ़ा और समाजवादी पार्टी और बीएसपी का वोट प्रतिशत कम हुआ है।
हालांकि एक तथ्य ये भी है कि दो हज़ार बाईस में बीजेपी आजमगढ़ की सभी विधानसभा सीटों को हार चुकी है। दस की दस विधानसभा सीटें जहां पर समाजवादी पार्टी ने जीत हासिल की है और यही वजह है कि समाजवादी पार्टी उत्साहित है और उन्हें भरोसा है कि इस गढ़ में तो वो कायम है।
तो चुनाव भले ही दो लोकसभा सीटों पर हो रहा हो, लेकिन सियासत की बिसात ऐसी बिछाई गई है जिसका विस्तार दो हज़ार चौबीस तक है।
रामपुर से आजमगढ़ तक समाजवादी पार्टी से लेकर सत्ताधारी दल बीजेपी ने पूरी ताकत झोंक दी है। दोनों ही दलों ने दो सीटों पर हो रहे उपचुनाव को साख का सवाल बना दिया है और मंच से जो संदेश दिया जा रहा है उसमें साफ साफ दर्ज है
कि रामपुर और आजमगढ़ के नतीजे दो हज़ार चौबीस की जंग की बुनियाद रखेंगे।
रामपुर या आजमगढ़ का चुनाव हारने या जीतने से हुकूमत नहीं बदल जाएगी, लेकिन ये एहसास हो जाएगा कि मुल्क के लोग क्या सोच रहे हैं।
में ये दो चुनाव इतने महत्वपूर्ण चुनाव हैं। इन महत्वपूर्ण चुनाव से आने वाली दो हज़ार चौबीस का जो चुनाव का होना जा रहा है उसका संदेश साबित सीधा सीधा सामने होगा।
यूं तो चुनाव सिर्फ दो लोकसभा सीट पर है, लेकिन सियासत के सूरमाओं ने दो हज़ार चौबीस के लिए बिसात अभी से बिछा दी है और लड़ाई साख की है।
मैं आपसे अगर कुछ कहने आया हूं, आपका ये खादिम अगर आपसे कुछ कहने आया है तो अपनी सत्ताईस बरस की उजरत मांगने नहीं आया है, बल्कि बहुत सोच विचार के साथ इस नतीजे पर पहुंचा है कि ये चुनाव समाजवादी पार्टी को जीतना चाहिए।
दावे दोनों तरफ से हैं, बयानबाजी दोनों ओर से हो रही है, सवाल भी दोनों तरफ से हैं, सियासत का जोर दोनों ओर से है।
सपा हो या बसपा, भाइयों बहनों, उत्तर प्रदेश के विकास के राहु और केतु हैं ये सब। ये ग्रह हैं, ग्रह क्रूर ग्रह हैं ये विकास के। इनसे आप जितनी दूरी बनाएंगे विकास उतने नजदीक आएगा, और विकास जितना नजदीक आएगा उतना रोजगार मिलेगा।
आजमगढ़ और रामपुर दोनों ही लोकसभा क्षेत्र समाजवादी पार्टी के गढ़ हैं। दोनों ही सीटों पर दो हज़ार उन्नीस लोकसभा चुनाव में समाजवादी पार्टी को जीत हासिल हुई। दोनों ही सीटों पर समाजवादी पार्टी के दिग्गज नेता सांसद चुने गए। आजमगढ़ से अखिलेश यादव और रामपुर से आजम खान। और अब दोनों ही नेताओं के इस्तीफे देने से चुनाव हो रहे हैं, जिसे बीजेपी मुद्दा बना रही है कुछ इस तरह।
मित्रों, मैं आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि जिस प्रकार का ये वातावरण, जिस प्रकार से एक परिवार लगातार प्रतिवर्ष चुनाव कराने का काम करता है, चुनाव जीते, लोकतंत्र का अपमान, लोकतंत्र की लगातार हत्या, एक चुनाव फिर इस्तीफा, फिर चुनाव, फिर इस्तीफा, फिर चुनाव, फिर इस्तीफा। मैं इस मंच के माध्यम से आपसे निवेदन करना चाहता हूं कि इस साम्राज्य को उखाड़ के फेंकना नहीं चाहते।
रामपुर की जमीन से ये सवाल मंत्री कपिल देव अग्रवाल ने उछाला तो आजमगढ़ की धरती से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पूछ लिया, जिन्हें मौका दिया वो भाग गए, क्या मौका देना ठीक है? बहरहाल आजमगढ़ और रामपुर लोकसभा सीट पर हो रहे उपचुनाव दोनों ही पार्टियों के लिए साख का सवाल बन गए हैं। बीजेपी ने रामपुर से आजमगढ़ तक मंत्रियों की फौज उतार दी है, तो समाजवादी पार्टी के बड़े चेहरे आजम खान, रामगोपाल यादव, गठबंधन के साथी जयंत चौधरी, ओम प्रकाश राजभर मैदान में हैं, जिससे साफ है ये महज दो सीटों पर हो रहा उपचुनाव नहीं बल्कि दो हज़ार चौबीस की तैयारी है। Bureau report, news eighteen.